नमस्कार, hello and welcome to Deepmala entertainment. जी हाँ, आज इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं The Kashmiri Files का। वैसे एक बात मैं आप लोगों को शुरुआत में ही कह दूं कि रिव्यू की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। आप लोग आंख बंद करके थिएटर्स की तरफ जा सकते हैं, सिनेमा हॉल्स की तरफ जा सकते हैं और इस मूवी को देख सकते हैं। अगर बात करें एंटरटेनमेंट की, अगर आप एंटरटेनमेंट ढूंढने इस मूवी में जा रहे हैं तो मत ही जाइए तो अच्छा है, क्योंकि ये मूवी एंटरटेनमेंट के लिए नहीं बल्कि आपके अंदर दबे किसी आ, कोने में बसे देशभक्ति के जज्बे को जगाने के लिए है, या फिर कश्मीरी पंडितों के साथ 1980 के दशक में, 1990 के दशक में, माफ कीजिएगा, क्या कुछ बीती और क्या कुछ हुआ उसका मानो आंखों देखा हाल किसी ने बयां किया है, या फिर यूं कहें कि ऐसा लगता है मानो कश्मीरी पंडित खुद आ, अपने साथ हुए उस निर्ममता की आंखों देखी कहानी जो है खुद बयां कर रहे हैं और हम सब बैठकर सुन रहे हैं। जी हाँ, इस तरह की है ये मूवी। शुरुआत करते हैं आपके साथ रिव्यू, लेकिन उसके पहले ये कह दें, हमने कल भी अपनी लाइव में आप सभी लोगों से आग्रह किया था कि The Kashmiri Files जरूर देखिए, क्योंकि ये देश से जुड़े एक ऐसे मुद्दे के बारे में है जिसके बारे में ना मीडिया ने बात की, ना लोगों ने, ना सभाओं में बात हुई, ना मंत्रालयों में। जी हाँ, लेकिन इस बार किसी डायरेक्टर ने कोशिश की है उस मुद्दे को सटीक तौर पर सामने रखने की, उस मुद्दे के बारे में बात करने की और उस मुद्दे पर जो है ना सिर्फ अपनी राय रखने की, लेकिन उस मुद्दे को बिल्कुल वैसा जैसा वो बीता है सटीकता से रखने की। जब आप इस मूवी को बैठकर थिएटर्स में देखेंगे तो आपकी आंखों से आंसू तो नहीं रुक पाएंगे, इस बात की गारंटी है, क्योंकि वो सब जो विजुअल्स हैं, जो सीन्स हैं, कश्मीरी पंडित जो कि देखने आ रहे हैं इस मूवी को, वो लोग अपने आंसू नहीं रोक पा रहे हैं और उन लोगों को देखकर बाकी पब्लिक और स्क्रीन पर जो निर्ममता चल रही है उसको देखकर बाकी पब्लिक भी अपने आप को नहीं रोक पा रही है। हालांकि हम आपको बता दें कि अभी भी कुछ घूसखोर मीडिया ऐसी है, बड़े ही दुख के साथ कहना पड़ता है, जो इसका रिव्यू नहीं कर रही है इस मूवी का, या फिर वो नाम भी नहीं ले रहे हैं, कहने को बड़े-बड़े चैनल्स हैं, लेकिन उन्हें लगता है कि जब हम कश्मीर की बात करेंगे, जब हम The Kashmiri Files की बात करेंगे, जब हम कश्मीरी पंडितों की बात करेंगे और जब हम जिहाद की बात करेंगे तो हमारे सब्सक्राइबर कम हो जाएंगे। तो भाई हमें ऐसा कोई डर नहीं है, और जिसे भी बात का बुरा लगता है, क्योंकि सच्चाई का बुरा नहीं लगना चाहिए, बल्कि आपको हिम्मत होनी चाहिए कि आप उस सच को देखें। तो अगर किसी को भी बुरा लगता है तो वो जा सकते हैं, हमें ऐसी ऑडियंस की कोई भी ज़रूरत नहीं है, आपको पहले ही बता देते हैं। जी हाँ, क्योंकि जो देश का नहीं वो कहीं का नहीं, ये हम स्ट्रांगली मानते हैं। अब चलिए शुरू करते हैं इस मूवी का Review. जी हाँ, ये एक ऐसी मूवी है, ये एक ऐसा, अ, जो है अपने आप में एक ऐसी स्टोरी है जो आपको सीट से हिलने नहीं देगी। आप लगातार स्क्रीन की तरफ निहारते रहेंगे कि कहीं एक भी विजुअल मिस ना हो जाए, और यही नहीं बल्कि लगातार बार-बार आप भावुक होते जाएंगे। आपकी आंखें कब भर आएंगी वो आपको भी नहीं पता चलेगा। कुछ लोग, खासकर हम अपील करेंगे कि युवा पीढ़ी को तो ये मूवी ज़रूर देखनी चाहिए, क्योंकि लगभग आज से 32-33 साल पहले की ये बात है और उस समय, अ, वो बच्चे जो अब यंग हो चुके हैं, उन्हें पता ही नहीं है, जो पैदा हुए थे अब यंग हो चुके हैं, आज 32-33 साल की उम्र में हैं, तो उन्हें पता चले कि हमारे देश में 1990 के दशक में आखिर घटा क्या था और किस तरह से जो है निर्ममता की गई थी कश्मीरी पंडितों के साथ। इसका बेहतरीन उदाहरण इस तरह से है कि अभी आप जहां बैठे हैं, जिस जगह बैठे हैं, कोई आए और आपको ल-, हाथों हाथ ये कहे ये जगह तुम्हारे लिए नहीं है और तुम अभी के अभी निकल जाओ और अभी के अभी खाली कर दो, नहीं तो मार दिए जाओगे, तो कैसा लगेगा? जी हाँ, पहले तो अपमान, उसके बाद आपकी जगह का होना, और फिर जगह और घर में बहुत फर्क होता है। इसी तरह का जो है, अ, निर्मम खेल जो है कश्मीरी पंडितों के साथ, कश्मीरी हिंदुओं के साथ खेला गया, हम ये कहेंगे। और रातों रात उनके घर के बाहर लेटर छोड़ दिए गए और उनके घर धमकियां दी गई और उन्हें कहा गया कि वो कश्मीर खाली कर दें, वो अपने घर छोड़ दें, नहीं तो अगला नंबर उनका होगा। ऐसे में फिर क्या था, बहुतों की जानें भी गई। ऐसा नहीं था कि सिर्फ अल्टीमेटम ही दिया गया, किया कुछ नहीं गया, बहुत कुछ हुए, रेप हुए, बहुत सारी चीज़ें हुई, निकाला गया, घसीटा गया, मारा गया, परिवार के परिवार तहस नहस और तबाह कर दिए गए। एक वो घर जहां पर अच्छे भ-, अच्छे भले कारोबार, बड़ी बड़ी जमीनें, जायदाद और घर, और एक तरफ वो जिंदगी जिसमें कुछ नहीं था, सब कुछ जीरो से शुरुआत करनी थी। वो समय देखा कश्मीरी पंडितों ने, कश्मीरी हिंदुओं ने, और मामला था जिहाद फैलाने का। जी हाँ, वहाँ के लोग चाहते थे कि जिहाद का राज हो कश्मीर में और कश्मीर से हिंदुओं का नामो निशान मिटा दिया जाए, और इसी के चलते कुछ लोगों ने ये साजिशें रची और उसके बाद जो है कश्मीर से हिंदुओं को निकालने का, कश्मीरी पंडितों को निकालने का ये निर्मम दौर शुरू हुआ। और इस दौर ने ना जाने कितनी जानें ली, ना जाने, अ, कितनी औरतों को जो है, अ, अपने घर से बेघर और अपने आ, उनकी इज्जत के साथ खिलवाड़ हुआ और ना जाने कितने बच्चे यतीम हुए और ना जाने कितने लोग आज भी अपनी आंखों में इस आस के साथ जी रहे हैं और कितने चले गए कि एक दिन वो कश्मीर लौटेंगे, अपनी धरती पर लौटेंगे, अपने ज़मीन पर लौटेंगे, क्योंकि अपनी ज़मीन और अपनी धरती पर लौटने की चाहत किसे नहीं होती। हम स्ट्रांगली मानते हैं कि इंसान चाहे जितना बड़ा हो जाए, पैसे चाहे जितने कमा ले, लेकिन जब तक वो अपनी मिट्टी से जुड़ा नहीं रहता, चाहे वो फिर साल में दो बार ही जाए, चाहे वो साल में एक बार ही जाए, लेकिन उसकी मिट्टी कहने को तो उसकी होनी चाहिए, उसका घर और उसका द्वार, उसका दरवाज़ा कहने को तो उसका होना चाहिए। लेकिन कश्मीरी पंडितों की तो हंसती खेलती ज़िंदगी में रातों रात आग लगा दी गई, तबाह कर दिया गया। और जिस हालत में, जिन कपड़ों में, बिना चप्पलों के भागे हैं, निकले हैं, और जिस तरह से उन्हें निकाला गया है, वो भागे नहीं हैं, उन्हें निकाला गया है। उन्हें उनके अपनों को जो है, उनके अपनों की जान की सेफ्टी के लिए उन्हें वहाँ से निकलना पड़ा है और काफ़ी लोग नहीं भी निकल पाए, जो कि आज भी न्याय के इंतज़ार में हैं। ना कभी न्याय मिला, ना कभी केस चले, ना किसी को सज़ा हुई। और बस कश्मीरी पंडित आज भी, कश्मीरी हिंदू आज भी जहाँ हैं, जिस कोने में भी हैं देश के, आज भी उनका दिल कश्मीर के लिए धड़कता है। और कहने के लिए तो कश्मीर की वादियाँ और कश्मीर की खूबसूरती पूरे देश में जानी जाती है, देश क्या पूरी दुनिया में जानी जाती है। लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि कश्मीर में क्या नरसंहार हुआ और कश्मीरी पंडितों के साथ कितना गलत हुआ। तो ये मूवी ज़रूर देखने जाइए। इमोशंस हमने बता ही दिए, स्टोरी लाइन हम शब्दों में बयान कर ही नहीं सकते जिस तरह की स्टोरी लाइन है, क्योंकि वो स्टोरी नहीं है। हमने जैसा कि शुरुआत में ही आपको कहा कि वो एक सच है जो कि कश्मीरी पंडितों के ऊपर बीता और उनके ऊपर जो चीज़ें बीती, जिस तरह की चीज़ें हुई, उन्हें शब्दों में बयान कर पाना बहुत मुश्किल है। तो आप लोग खासकर यूथ से ज़रूर गुजारिश है थिएटर तक पहुँचे। पहली चीज़ ये कि इस मूवी को कपिल शर्मा शो और इस तरह के और शोज जहां पर मूवीज प्रमोट की जाती हैं वहां पर प्रमोशन के लिए जगह नहीं मिली, क्योंकि बॉलीवुड में भी तो एक खास गैंग है ना जो कि अपना एजेंडा चलाती है, मुन्नी बदनाम हो या फिर शीला जवान, इस तरह का। तो वो कश्मीरी पंडितों का दुख कैसे दिखा सकते हैं, सही कहा ना जी हाँ। तो इसीलिए इसे जगह नहीं मिली और हम जैसे कुछ यूट्यूबर्स, कुछ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर इसको प्रमोट किया जा रहा है और उसमें भी कुछ ही लोग कर रहे हैं, क्योंकि आप सारे YouTube चैनल्स पर इसका रिव्यू या फिर इसके सपोर्ट में आप नहीं देखेंगे, क्योंकि अगेन उन्हें डर है सब्सक्राइबर्स का, उन्हें डर है उनके चैनल का। बट हमारे साथ ऐसा कुछ नहीं है, चैनल फिर खड़ा हो जाएगा, सब्सक्राइबर फिर आ जाएंगे, लेकिन देशभक्ति दिखाने का और अपने लोगों के साथ खड़ा होने का और जज्बा दिखाने का मौका बार बार नहीं मिलता। और हम दिल से चाहते हैं कि ये मूवी आप सभी लोग देखें, इतना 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 ज़्यादा क्राउड पहुंचे कि जहां कभी ना पहुंचा हो इतना क्राउड किसी मूवी के लिए, और बड़ी बड़ी सभाओं में भी बात उठे वापस से, और कश्मीरी पंडित एक बार फिर अपने घर लौट पाएँ, अपने दरवाज़ों पर बैठ पाएँ और उनके आंगन में फिर उन्हीं दियों से रोशनी हो जो वो जलाया करते थे। इसी के साथ बस आ, आज के लिए चाहेंगे विदाई। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। आगे ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए हमारे साथ बने रहिए। Till then bye bye.